Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. My name is RICHA PANDEY. देखिए, पीटी के एग्जाम के लिए हम प्रिपरेशन कर रहे थे सिलेबस वाइज, तो एक टॉपिक क्लियर हो गया था, हड़प्पा सभ्यता के mcq हमने सॉल्व कर लिए थे। तो आज जो दूसरा टॉपिक है वैदिक संस्कृति, उसके mcq हम सॉल्व करेंगे। टोटल 100 से ज़्यादा क्वेश्चन इसमें शामिल किए गए हैं। आप सभी क्वेश्चंस को एक बार रिवाइज कर लीजिएगा और सारे क्वेश्चन पूरा एक एक करके पढ़ लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। एक दो क्वेश्चन यहाँ से आएगा। तो चलिए देख लेते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं सभी mcq।
वैदिक संस्कृति के क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ऋग्वेद की रचना कहाँ हुई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, सप्त सिंधु प्रदेश। सप्त सिंधु प्रदेश किसे कहते हैं? जो सात नदियों वाला प्रदेश है, उत्तर के साइड में भारत के कश्मीर पंजाब वाले एरिया जो है उसे सप्त सिंधु प्रदेश कहते हैं। दूसरा है, ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? सही जवाब है ऑप्शन डी, प्रकृति की उपासना। तीसरा है, वर्ण व्यवस्था का सर्वप्रथम विवरण कहाँ प्राप्त होता है? ऋग्वेद के दसवें मंडल में। कुल दस मंडल है ऋग्वेद में, उसमें दसवें मंडल में वर्ण व्यवस्था का विवरण प्राप्त होता है। देखिए, दसवें मंडल में जो पुरुष सूक्त है उसमें ये वर्ण व्यवस्था लिखी गई है, ऑप्शन ए। उपनिषदों का मुख्य प्रतिपाद्य क्या रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है बी, दार्शनिक विवेचन। फिफ्थ क्वेश्चन है, तिलक आर्यों का मूल स्थान मानते हैं? तो तिलक मानते हैं कि आर्य आए थे आर्कटिक प्रदेश से, ऑप्शन ए, जबकि ये सही नहीं माना जाता है। तिलक ने कहा आर्कटिक प्रदेश से आए थे। वेद शब्द का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए, ज्ञान। पुराणों की संख्या कितनी है? तो अट्ठारह पुराण है। आर्य अनार्य युद्ध का वर्णन कहाँ मिलता है? तो वेदों में मिलता है आर्य और अनार्य का युद्ध। देखिए, इसे कहा जाता है जो पुरुषनी के तट पर हुआ था, जिसे अब रावी नदी कहते हैं, उसे पहले पुरुषनी कहते थे, तो उसे दस राजा का युद्ध यानी दसराज्ञ युद्ध भी कहा जाता था, आर्य और अनार्य का जो युद्ध हुआ था। ऋग्वेद में कुल सूक्तों की संख्या कितनी है? तो एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। दसवां क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक काल में राजा पर नियंत्रण होता था? ऑप्शन ए, सभा और समिति का। देखिए, पूरे ऋग्वेद में सभा का जो वर्णन है वो टोटल आठ बार आया है और समिति का नौ बार। आज के टाइम पे जो राज्यसभा है उसी तरह से सभा होती थी और समिति आज की तरह जैसे लोकसभा होती है वैसे समिति होती थी। उत्तर वैदिक काल में विभाजन का आधार क्या था? तो ये था वर्ण व्यवस्था, ऑप्शन ए। जैसा कि बताया गया है ऋग्वेद का दसवां मंडल जो है उसमें पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था की बात की गई है। उत्तर वैदिक काल में धार्मिक क्रियाओं में मुख्य था तो कर्मकांड था मुख्य। ये उत्तर वैदिक काल की बात हो रही है, कर्मकांड यहाँ पे कर्मकांड की प्रधानता हो गई थी। आर्यों का मूल निवास स्थान क्या था? Asia Minor. ये अलग-अलग जो इतिहासकार हैं उन्होंने अलग-अलग क्षेत्र माना है। जैसे आर्कटिक अभी हमने पढ़ा कि बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि आर्कटिक प्रदेश से आए थे। कुछ लेखक कहते हैं कि सप्तसिंधु प्रदेश से आए थे और वहीं पे दयानंद सरस्वती कहते हैं कि तिब्बती क्षेत्र से आए थे। तो आर्यों का मूल निवास जो ज़्यादातर माना जाता है वो एशिया माइनर माना जाता है, क्योंकि काफ़ी यहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं।
वैदिक सभ्यता की क्या विशेषता नहीं थी? तो ये नगरीय सभ्यता नहीं थी, ये थी ग्रामीण सभ्यता। नगरीय सभ्यता सिंधु सभ्यता थी। मैक्स मूलर नामक विद्वान किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये वेदों का अध्ययन करने वाला था। किस लिए प्रसिद्ध है? वेदों का अध्ययन करने के लिए। पतंजलि का संबंध किस रचना से है? तो इन्होंने महाभाष्य लिखी थी, ऑप्शन डी। पाणिनि कौन थे? तो ये व्याकरण के विद्वान थे, ऑप्शन बी। आर्यों के बारे में किसके लेख प्रसिद्ध हैं? तो बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों के बारे में लिखा था। ऋग्वेद सभ्यता में आगे क्या हुआ? कृषि संबंधी अर्थव्यवस्था थी? नहीं, ये पशुपालन से संबंधित थी। शहरी जीवन का पतन हुआ, ये बिल्कुल सही है। पत्थर की मूर्तियों की पूजा होती थी। देखिए, ऋग वैदिक काल में पत्थर की मूर्ति नहीं पूजी जाती थी, लेकिन बाद में उत्तर वैदिक काल जब आया तब पत्थर की पूजा होने लगी। सती प्रथा का प्रचलन था, ऋग वैदिक काल में नहीं था। बीसवां क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक युग में पैतृक परिवार थे, ऑप्शन बी। वैदिक युग में मना का अर्थ था, मना का क्या अर्थ था? धन। बाईसवां क्वेश्चन है, सिंधु घाटी तथा वैदिक दोनों में सभ्यताओं में समानताएं क्या थी? तो मूर्ति पूजा का प्रचलन था। देखिए, उत्तर वैदिक काल में मूर्ति पूजा होने लगी थी। भाग और बलि क्या थे? तो ये राजस्व के साधन थे, ऑप्शन डी। अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो इनका नाम है पाणिनि। अष्टाध्यायी में इन्होंने व्याकरण के बारे में लिखा है। वैदिक समाज में किसका अस्तित्व था? तो पैतृक परिवार, प्रकृति पूजा, वर्ण व्यवस्था सभी थी, ये सभी। ऋग्वेद में वर्णित धर्म का आधार क्या था? ऑप्शन सी, प्रकृति पूजा। ये लोग प्रकृति की पूजा करते थे ऋग्वैदिक काल में। प्राचीन साहित्य में वर्णित विवाहों के प्रकार कितने हैं? तो आठ प्रकार के विवाह बताए गए हैं। चौदह सौ ईसा पूर्व का एशिया माइनर का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है, किस स्थल पर पाया गया है? तो ये ऑप्शन बी होगा, बोगज कोई। इसके आधार पर कहा जाता है कि जो आर्य थे वो ईरान से आए थे, यही बोजग कोई अभिलेख के आधार पर। निम्नलिखित में से कौन सी महिला विदुषी वैदिक ग्रंथों की रचयिता मानी जाती है? तो ये सभी हैं विश्ववारा, घोषा, अपाला। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस धर्म ग्रंथ में है? तो ये ऋग्वेद में है। ये सूर्य को समर्पित है, सविता जिसे कहते हैं। वैदिक काल में शासन का सामान्य रूप क्या था? तो ये था राजतंत्र। वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का संकेत सर्वप्रथम किस धर्म ग्रंथ में मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है, ऑप्शन ए। संस्कारों का वर्णन निम्नलिखित में से किस मूल पाठ में है? तो ये गृह सूत्र में। संस्कार किसमें बताए गए हैं? गृह सूत्र में। हमारे सोलह संस्कार हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा इंडो आर्यन भाषा से संबंध रखती है? तो ये ऑप्शन सी, पर्शियन भाषा।
सत्यमेव जयते उक्ति सर्वप्रथम कहाँ व्यक्त की गई है? तो ये उपनिषद में। कौन सा उपनिषद है? मुंडको उपनिषद। अद्वैत दर्शन का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किसमें मिलता है? तो उपनिषदों में, ऑप्शन बी। वैदिक काल में राजा को स्वेच्छा से दिया जाने वाला उपहार था, तो इसे बलि कहते थे, जो स्वेच्छा से दिया जाता था, ऑप्शन सी। अनुलोम एवं प्रतिलोम किससे संबंधित है? तो ये विवाह के प्रकार हैं, अनुलोम और प्रतिलोम, ऑप्शन सी। वैदिक भारत में कैसा था? राजाओं में बहुविवाह प्रचलित थे। वैदिक काल में भी राजा कई विवाह करते थे। कौन सा वेद कर्मकांडों से विशेष रूप से संबंधित है? तो ये है यजुर्वेद, ऑप्शन बी। ऋग्वेद संहिता के मंत्रों का एक चौथाई निम्नलिखित में से किस देवता को समर्पित है? तो यह है ऑप्शन सी, इंद्र को। निम्नलिखित में से कौन विदुषी महिला वैदिक मंत्रों की रचयिता नहीं थी? तो विश्ववारा अपाला घोषा थी, गार्गी नहीं थी, ऑप्शन सी। अगर गार्गी आता है तो उन्होंने वेदों के किसी मंत्र की रचना नहीं की है। ऋग्वेद में वर्णित सबसे सामान्य अपराध कौन सा था? तो ये था पशुओं की चोरी। उस टाइम पशुओं की चोरी चोरी सामान्य बात थी, ऑप्शन बी। आत्मा के आवागमन की परिकल्पना निम्नलिखित में से सर्वप्रथम कहाँ मिलती है? तो ये ऋग्वेद में मिलती है, ऑप्शन ए। बोगज कोई अभिलेख में किन वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है? तो इंद्र, वरुण, नासत्य, मित्र, ऑप्शन बी। किसका किसका मिलता है? इंद्र का, वरुण का, नासत्य का, मित्र का। देखिए इसको रट लीजिएगा, ऑप्शन में आ सकता है, इसमें से कोई एक नहीं देगा या फिर कोई एक्स्ट्रा दे देगा और एलिमिनेट करके आपको ऑप्शन दे आ, सही जवाब देना होगा। किस संहिता को ब्रह्म वेद कहा गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अथर्ववेद को ब्रह्म वेद कहा गया है। दस राग युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो परुष्णी नदी के, ऑप्शन बी, जिसे अब रावी नदी कहते हैं। भारतीय जाति व्यवस्था अपने श्रेष्ठ स्वरूप में मानी जाती है, किस लिए? क्योंकि कार्यों का विभाजन था। वेदांग की कुल संख्या है तो छह वेदांग है टोटल। सामवेद ग्रंथ है मंत्रों का, ऑप्शन ए। देखिए सामवेद ऐसा एक वेद है जो पद्य में है, जिसे गाया जा सकता है। सुदास के विरुद्ध दस राजाओं का युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया? तो ये विश्वामित्र के, ऑप्शन बी। देखिए सुदास की तरफ से जो ऋषि थे उनका नाम था वशिष्ठ, और जो दूसरे आर्य थे और दस अलग राजा थे उनका नाम था विश्वामित्र। उनके जो ऋषि थे वो थे विश्वामित्र। सुदास की तरफ से वशिष्ठ थे। ऋग्वेद का एक संपूर्ण मंडल निम्नलिखित में से किस एक को समर्पित सूक्तों का संग्रह है? तो ऑप्शन सी सोम। कौन सा मंडल है ये वाला? नाइन्थ नंबर का, नौवां मंडल सोम को समर्पित है। पूर्व वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल में राजस्व गठन में मुख्य परिवर्तन हुआ, तो इसका होगा ऑप्शन सी, राज्य के संगठन का आधार कुल न रहकर अपितु भूमि विस्तार हो गया। देखिए पूरे पूर्व वैदिक काल में जो परिवर्तन हुए बाद में भूमि को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी, दी जाने लगी।
राजा सुदास, जिसके विषय में ऋग्वेद में वर्णित है कि उसने दस राजाओं के संघ को पराजित किया, किस वंश से संबंधित था? तो इसके वंश का नाम था त्रित्सु, ऑप्शन सी। निम्नलिखित ग्रंथों में से किस में सर्वप्रथम परीक्षित का उल्लेख हुआ है? जो राजा परीक्षित थे उनका उल्लेख हुआ है अथर्ववेद में, ऑप्शन ए। उत्तर वैदिक साहित्य में राजाओं और राज्यों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो अजात शत्रु की जो राजधानी थी वो काशी थी, अश्वपति केकय से थे, जनक विदेह से, जन्मेजय गांधार से नहीं थे। निम्नलिखित पुरोहितों में किसका कार्य यज्ञ के संपादन का निरीक्षण करना था? तो ये ऑप्शन बी होगा ब्रह्मा। ब्रह्मा कौन होते थे? जो अथर्ववेद के प्रमुख को ब्रह्मा कहा जाता है, अध्वर्यु कहा जाता है यजुर्वेद के प्रमुख को, होता ऋग्वेद के, उद्गाता सामवेद के प्रमुख को कहा जाता है। सर्वप्रथम साहित्य का वर्ग कौन सा है? तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। देखिए इसमें अथर्ववेद शामिल नहीं है। और वेद त्रयी जिसे कहा जाता है, तीन वेद वेद त्रयी में आते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, उसमें भी अथर्ववेद नहीं शामिल किया गया है। प्रारंभिक वैदिक कालीन आर्यों का मुख्य व्यवसाय व्यवसाय क्या था? तो पशुपालन था, ऑप्शन डी। देखिए कृषि से इन्हें ज़्यादा मतलब नहीं रहता था और ज़्यादातर लड़ाइयाँ जो थी वो गाय के लिए होती थी, पशुपालन से संबंधित, चारागाह से संबंधित लड़ाइयाँ होती थी। सबसे पूर्व जाने वाली, पूर्व मानी जाने वाली स्मृति कौन सी है? तो मनुस्मृति, ऑप्शन सी। ऋग्वेद सभ्यता का वह तत्व जिसकी उपनिषदों के ऋषियों ने आलोचना की, तो ऑप्शन बी यज्ञवाद। वैदिक युगीन इतिहास का प्रधान स्रोत क्या है? तो श्रुति। श्रुति क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जो वेद लिखे गए हैं ये सुन के लिखे गए हैं। एक ऋषि दूसरे अपने शिष्यों को सुनाता था और वो जो याद रख पाता था उतना लिखता था, इसलिए इसे श्रुति कहा गया है। वैदिक युग में राजा के पश्चात महत्वपूर्ण अधिकारी कौन सा था? तो ऑप्शन ए सेनानी। मिताक्षरा की रचना किसने की? संत विज्ञानेश्वर ने, ऑप्शन डी। निम्नलिखित स्मृतियों के अनुसार ब्राह्मण को शूद्र द्वारा दी गई भिक्षा तो ऑप्शन बी नहीं लेनी चाहिए। मतलब ऐसा बोला गया था स्मृतियों में कि ब्राह्मण को शूद्र से अगर कुछ दिया जाता है तो नहीं लेना चाहिए। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन स्वर्ण सिक्का कौन सा है? तो निष्क कहा जाता था स्वर्ण सिक्कों को, ऑप्शन सी। पूर्व वैदिक काल में निम्न में से किसमें प्रजातांत्रिक मामलों पर विचार विमर्श नहीं किया जाता था? तो जन जो एक प्रकार की सभा थी जिसमें प्रजातांत्रिक मामलों पर विचार विमर्श नहीं किया जाता था, बाकी में किया जाता था सभा समिति विदथ। विदथ सबसे पुरानी संस्था थी। निम्न में से कौन सा यज्ञ राजा के राज्याभिषेक से संबंधित था? तो राजसूय यज्ञ, ऑप्शन बी। वेद त्रयी है, वेद त्रयी में क्या क्या आता है? सामवेद, यजुर्वेद और ऋग्वेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, ऑप्शन ए। ऋग्वेद का सर्वप्रमुख देवता है तो कौन है? इंद्र। सबसे पहले राज्याभिषेक की परंपरा कब शुरू हुई? तो ऋग्वैदिक काल में, ऑप्शन बी। उत्तर वैदिक काल में कौन सा कराधान से संबंधित विचार सत्य है? तो ऑप्शन बी, केवल वैश्यों पर ही कर का भार था। ऋग्वैदिक काल में केवल वैश्यों से कर लिया जाता था।
वह स्मृतिकार जिसने पिता के जीवन काल में ही पुत्रों के बीच संपत्ति के विभाजन की अनुमति दी थी। तो विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा में लिखा है कि पिता को अपने जीते जी सभी संपत्ति को का बंटवारा कर देना चाहिए जीवन काल में ही अपने। जबकि जीमूत वाहन ने दाय भाग लिखा था एक, जिसमें उन्होंने कहा था कि जब तक पिता जिंदा है तब तक संपत्ति का बंटवारा नहीं होना चाहिए। जनक के दरबार में गार्गी ने चुनौती दी थी किस ऋषि को? तो याज्ञवल्क्य को, ऑप्शन डी। वैदिक कालीन रत्निन के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन सी, वे अयोग्य व्यक्ति थे। ऐसा नहीं है, वो अयोग्य व्यक्ति नहीं थे। वे रत्न धारण करना पसंद करते थे। वे राजकीय सेवा में रत कुलीन व्यक्ति थे। वे राजकीय कर्मचारी थे जिन्हें रत्निन कहा जाता था। विख्यात दशराग युद्ध हुआ था तो ऑप्शन डी, दो शक्ति संगठनों के बीच जिनमें प्रत्येक पक्ष में आर्य एवं अनार्य सम्मिलित थे। एक तरफ राजा सुदास थे जो त्रित्सु वंश से संबंधित थे और दूसरी तरफ दस राजा थे जिसमें पांच आर्य थे, पांच अनार्य थे। निम्न में से कौन सा वेद गद्य और पद्य दोनों में है? तो ऑप्शन बी यजुर्वेद। सामवेद केवल पद्य में है, यजुर्वेद और अथर्ववेद गद्य और पद्य दोनों में है। ऋग्वेद में कुल मंडल है तो दस मंडल है। ऋग्वैदिक काल के विषय में सत्य है तो ऑप्शन बी प्रायः कर का भार वैश्य समुदाय पर था। वैदिक काल में इंद्र के बाद दूसरा प्रमुख देवता कौन सा था? ऑप्शन सी अग्नि। पहला इंद्र, दूसरा अग्नि। समाज के चतुर्विध वर्गीकरण का विचार प्राप्त होता है ऑप्शन बी ऋग्वेद के केशिन सूक्त में। सोमपेय का सोमपेय का संबंध निम्नलिखित में से किस वैदिक यज्ञ से था? तो ऑप्शन ए अग्निष्टोम। वैदिक देवता वरुण के बारे में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए उत्तर संकेत के अनुसार अपना उत्तर चुनिए। पहला है नैतिक व्यवस्था के संरक्षक थे। दूसरा है झंझावात के देवता थे। देखिए जो वरुण देवता हैं वो झंझावात के देवता हैं। और तीसरा है पापियों को दंड देते थे, मतलब ये पापियों को दंड देने वाले थे। चौथा है वर्षा के देवता थे। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ये वर्षा और झंझावात के देवता थे। वरुण जो देवता हैं वर्षा और झंझावात, इसमें ऑप्शन बी लगा है लेकिन सही जो है वो दो और चार है। 84 क्या है? वैदिक सभा और समिति को किस देवता की दो पुत्रियां कहा गया है? तो ऑप्शन सी प्रजापति की पुत्रियां थी वैदिक सभा और समिति। छांदोग्य उपनिषद का संबंध किस वेद शाखा से है? सामवेद से। छांदोग्य उपनिषद किसका है? सामवेद का। अध्वर्यु का अर्थ था यज्ञ करने वाला पुरोहित। यजुर्वेद का जो पुरोहित होता है उसे कहा जाता है अध्वर्यु, ऑप्शन बी।
निम्न वैदिक शब्दों में कौन सा शब्द कृषि उपकरण का द्योतक नहीं है? तो पहला है चर्षणी, बाकी जो है वो कृषि उपकरण है। लांगल, वृक, सीर। देखिए वैदिक सभ्यता में ऐसे नाम थे, लांगल, वृक, सीर, चर्षणी इसमें नहीं था। राजा के निर्वाचन से संबंधित सूक्त पाए जाते हैं ऑप्शन ए ऋग्वेद में। सुरा की आहुति किसका लक्षण है? तो कई प्रकार के पहले यज्ञ होते थे, जैसे अश्वमेध, गवामन और राजसूय, लेकिन जो डी ऑप्शन है सौत्रामणि, इसमें सुरा की यानी शराब की आहुति दी जाती थी। राज्य के अधिकारी जिन्हें रत्निन कहा जाता था किस यज्ञ से संबंधित होते थे? तो ऑप्शन बी राजसूय यज्ञ। निम्नांकित में से किस यज्ञ में 25 यूपों के प्रयोग का विधान था? तो पुरुषमेध यज्ञ में 25 यूप का विधान था, ऑप्शन बी। होता क्या है? ऋग्वेद में देवों का आह्वान करने वाला जो ऋग्वेद का पुरोहित होता था उसे होता कहा जाता था। सुदास किस वंश का था? तो भरत वंश, जिसे त्रित्सु वंश भी कहते हैं। अगर भरत और त्रित्सु दोनों आए तो आप कोई दोनों नहीं आएगा, वैसे कोई एक आएगा तो आप भरत भी लगा सकते हैं, त्रित्सु भी। शिव का प्रथम रूप साहित्य में क्या मिलता है? तो रुद्र, ऑप्शन बी। यूप क्या है? याज्ञिक स्तंभ, ऑप्शन ए। ऋग्वैदिक कालीन आर्यों की पहचान किससे नहीं थी? शिव से। इंद्र की पूजा होती थी, मरुत की, सोम की, शिव की नहीं होती थी। चित्रित धूसर मृदभांड किस काल से संबंधित है? वैदिक काल से, ऑप्शन बी। किस प्राचीन ग्रंथ ग्रंथ में वर्ण व्यवस्था गुणों एवं अभिरुचियों पर आधारित थी? तो सी गीता। निम्न में से कौन सा वैदिक राज ग्रंथ के अध्ययन में सहायक होता है? तो विदथ सभा परिषद समिति, ये सभी सहायक हैं। वैदिक ग्रंथों में प्रयुक्त ऋत शब्द किससे संबंधित है? ऑप्शन बी नैतिक नैतिक व्यवस्था से। ऋत शब्द नैतिक व्यवस्था से संबंधित है। ऋग्वेद में प्रयुक्त सीता शब्द का अर्थ निर्धारण कीजिए। तो सीता का मतलब था हल की रेखा, ऑप्शन डी। उत्तर वैदिक काल में महत्व प्राप्त किए किए प्रजापति देवता में कौन से पूर्ववर्ती देव समाहित हो गए? तो इसका ऑप्शन होगा दो और चार, विश्वकर्मा और हिरण्यगर्भ प्रजापति में समाहित हो गए। अपने पुरोहित के साथ विदेह माधव के पूर्व की ओर प्रव्रजन की कथा निम्नांकित में से वर्णित है शतपथ ब्राह्मण में, ऑप्शन बी। देखिए कहा जाता है कि विदेह माधव एक व्यक्ति थे जिन्होंने अपने मुंह में अग्नि को धारण कर लिया। बाद में जब अग्नि बाहर निकली तो वो जो उत्तर का एरिया है इंडिया का उसे चलती हुई पूरब की तरफ बढ़ी और बीच में जितनी नदियाँ थीं उन्हें जलाती हुई गई। बाद में गंडक, जिसे पहले सदानीरा कहा जाता था, जब वहाँ पहुँची तो सदानीरा को नहीं जला पाई, तो पूरे जो आर्य थे सदानीरा तक फैल गए, गंडक तक। गंडक आज कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पे। ये एक कहानी है जो शतपथ ब्राह्मण में मिलती है।
जंगल की देवी आरण्य का प्रथम उल्लेख है ऋग संहिता में, ऑप्शन ए। ऋग्वेद के सूक्तों के विषय में कौन सा निम्नांकित कथन सत्य है? तो इसका सही जवाब है वन एंड थ्री। उनमें हिमवंत और मूजवंत का उल्लेख है। और तीसरा क्या है? उनमें उल्लिखित अधिकांश नदियां यमुना और गंगा के पश्चिम में बहती हैं। देखिए जो आर्य लोग थे ये ज़्यादातर पश्चिमी एरिया में थे, उत्तरी और पश्चिमी एरिया में गंगा और यमुना से इनका ज़्यादा संबंध नहीं था। गंगा के दोआब में ये नहीं आ पाए थे, बाद में आए उत्तर वैदिक काल में। तो ऋग वैदिक काल की बात हो रही है तो ये यमुना और गंगा के पश्चिम में ही रह गए। गो अपहरण के प्रसंग में ऋग्वेद में प्रमुख रूप से नाम आता है तो ऑप्शन सी पड़ियों का। कहा जाता है कि पड़ी जो यानी जो व्यापारी थे वो ज़्यादा गौ का अपहरण करते थे। ऋग्वेद में उल्लिखित शत्रुदी एक नदी का नाम है। शत्रुदी किसे कहा जाता है? जो अब सतलज है। वैदिक संस्कृति के विषय में क्या सुमेलित है? ऋभु कहा जाता है बौने को, यही सुमेलित है, बाकी कोई नहीं है। निम्नलिखित वेदांगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो कल्प कर्मकांड से, ज्योतिष खगोल विज्ञान से, शिक्षा ध्वनि शास्त्र से, निरुक्त व्याकरण से संबंधित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी बातें उत्तर वैदिक काल की लक्षण है? तो ऑप्शन वन, एक, दो, तीन। जंगलों का व्यापक रूप से जलाया जाना, लौह उपकरणों का निर्माण, ऋतुओं ऋतुओं का ज्ञान। देखिए सिंचाई की सिंचाई के लक्षण नहीं मिलते। ऋग्वेद में लोग इंद्र का निम्नलिखित प्रयोजन से आह्वान करते थे, तो ऑप्शन डी होगा भौतिक सुख और विजय के लिए। निम्नलिखित में से कौन उपनिषदों में निम्नलिखित केकय जनपद का एक दार्शनिक राजा था? तो ऑप्शन सी अश्वपति। प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों में किसके साथ कृष्ण के विरोध का उल्लेख मिलता है? तो ऑप्शन सी इंद्र। इंद्र से लड़ाई हुई थी कृष्ण की। ब्रह्म और आत्मा की अभिन्नता के विषय में उद्दालक अरुणी तथा उसके पुत्र श्वेतकेतु के बीच विख्यात संवाद किस उपनिषद में है? तो ये छांदोग्य उपनिषद में है, ऑप्शन बी। छांदोग्य उपनिषद जो है वो किसका है? यजुर्वेद का। नील लोहित जो वैदिक ग्रंथों में उल्लिखित एक प्रकार का मृद भांड है, किससे अभिन्न माना जाता है? ऑप्शन सी कृष्ण और लाल भांड। वैदिक ग्रंथों में ऊसर भूमि का व्यंजक है, तो ऑप्शन डी खिल्व। ऋग्वेद में उल्लिखित यदु और तुर्वस कौन थे? तो ये दो जन थे। देखिए पहले जो कबीले थे उन्हें जन के रूप में विभाजित किया गया था, तो यदु और तुर्वस उसमें से एक थे।
आज के लिए इतना ही। हमने वैदिक संस्कृति पूरा एमसीक्यू सॉल्व कर लिया है। जितने क्वेश्चन बन सकते थे, जितने इस वीडियो में शामिल हो सकते थे, सभी शामिल कर लिए गए हैं। और अगले वीडियो में हम अगला टॉपिक सॉल्व करेंगे, उसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.